Hello students, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। Class 11 का ये क्वेश्चन है और ये miscellaneous exercise का क्वेश्चन नंबर टू है chapter 5 का। तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं और ये आपको आर डी शर्मा और अदर बुक में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, तो इसलिए इसको हम ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ एन सी ई आर टी का ही क्वेश्चन है और काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन में कैसे हम इसको, हमें इसे करना है। इसमें आपको बोला गया है for any two Complex Numbers Z one and Z two prove that, मतलब आपको दो Complex Number Z one Z two को इस तरीके से प्रूफ करना है कि real Z one Z two means ये जेड वन जेड टू भी आपको दिख रहा, दिख रहा होगा कि प्रोडक्ट फॉर्म में समथिंग आपको दिख रहा है। इसको आपको इक्वल टू प्रूफ करना है real of Z one real of Z two minus का imaginary of Z one and imaginary of Z two. तो इसका क्या मतलब है, इतना तो आप समझ गए होंगे कि आर ई का मतलब रियल होता है और I am का मतलब इमेजनरी होता है। Z one and Z two are two Complex Number. यहाँ तक बस आपको क्वेश्चन समझ में आया। अब इसको करना कैसे है, बहुत ईजी ये क्वेश्चन है, बट जब हमारे पास सामने ये क्वेश्चन होता है, जब हम बिल्कुल फ्रेशर होते हैं, हम जब कर रहे होते हैं तो हमें क्वेश्चन समझ में नहीं आता कि इसे करना कैसे है। तो वही मैं आपको बताऊंगी। इसमें हम जो हमको जो जेड वन और जेड टू दो Complex Number दिए हैं ना, आपको दिखा है, आप क्वेश्चन में पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है for any two Complex Number Z one and Z two. तो आप पहले इन Z one Z two Complex Number को कुछ सपोज कर लेंगे। लाइक जैसे आपके पास let Z one equals to आपने लिया, आपको पता है Complex Number क्या होता है। Complex Number एक रियल पार्ट और इमेजनरी पार्ट से मिलके बनता है। आपके पास हमने जेड वन को सपोज करा X one plus I Y one, आप चाहे तो A one plus I B one भी सपोज कर सकते हैं। एंड जेड टू को मैंने सपोज करा X two plus I Y two, ये मेरे पास एक्स वन, ये जेड वन हो गया, ये जेड टू हो गया। अब आपके पास हम इन दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे। आप प्रोडक्ट क्यों निकाल रहे हैं, उसका रीज़न ये है कि आपको दिख सक-, देख, आपको देख, दिख रहा होगा यहाँ पे Z one Z two product form में ही है। तो मैं पहले इनका प्रोडक्ट निकाल लेती हूँ। प्रोडक्ट कैसे निकलेगा, X one plus I Y one और X two plus I Y two. इसी तरीके से हम प्रोडक्ट निकालते हैं। प्रोडक्ट के कैसे आप दो Complex Number को प्रोडक्ट करते हो, ये मैं आपको इनिशियली इंट्रोडक्शन में बता चुकी हूँ। तो प्रोडक्ट करने के लिए पहले एक्स वन, नॉर्मली इसमें प्रोडक्ट वैसे ही होता है जो सिंपल आप प्रोडक्ट पहले से करते आए हो नाइन्थ और टेंथ में, उसी तरीके से यहाँ पे प्रोडक्ट होता है। एक्स वन को आप मल्टीप्लाई करेंगे पहले पूरे से, इससे X two plus I Y two से, देन आपके पास आई वाई वन का टर्न होगा, ये मल्टीप्लाई पूरे से हो जाएगा X two plus I Y two. Okay, तो ये आपके पास कितना हो गया, देखिए X one X two plus X one X two plus I X one Y two plus यहाँ देखिए I Y one X two plus I into I is I square Y one Y two. देखो इसमें मल्टीप्लिकेशन में समझाने वाली कोई बात है ही नहीं, जैसे हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं वही तरीका है, उसी तरीके से मैंने इसको मल्टीप्लाई कर दिया है। Then X one X two को ये आपस में कुछ सिंप्लीफाई नहीं हो सकते, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता अभी फ़िलहाल। यहाँ पे देखिए आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये माइनस वन जब हम करेंगे तो करेंगे यहाँ पे तो ये माइनस वन जब होगा तो माइनस प्लस ये माइनस हो जाएगा y one and y two. तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया। ब्रैकेट में आप चाहे तो लिख सकते हैं कि आई टू की वैल्यू हमने माइनस वन पुट करी है यहाँ पर। देन देखिए बच्चों यहाँ पे क्या करना है हमने, हम ऐसा करते हैं रियल पार्ट एक साथ लिख देते हैं। ये रियल है आपके पास, देखिए मैं आपको इसको ब्लू से बता देती हूँ, ये रियल है और आपके पास ये रियल है, बाकी ये वाला ये वाला हम साथ में लिख देंगे। तो रियल पार्ट आपके पास एक्स वन एक्स टू है एंड माइनस का वाई वन वाई टू, ये रियल है। प्लस इमेजनरी आपके पास क्या है, देखिए x one y two minus का वाई वन एक्स टू, ठीक है। ये आपके पास इमेजनरी पार्ट है। इमेजनरी पार्ट में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो हम इमेजनरी पार्ट करेंगे यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इमेजनरी पार्ट दोनों ही पॉजिटिव है। ये देखिए यहाँ पे मैंने बाय मिस्टेक माइनस कर दिया था, इमेजनरी दोनों पॉजिटिव है। देखो ये इमेजनरी इमेजनरी मैंने आई दोनों इमेजनरी पार्ट, पार्ट में से आयोटा कॉमन ले लिया, तो x one y two plus y one x two हो गया। देन आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पार्ट आपके पास ये जो आया है वो क्या आया, जेड वन और जेड टू आया। अब अगर मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें जो प्रूफ करना है, हमें इस जेड वन जेड टू का यानी कि जेड वन जेड टू को जब हमने प्रोडक्ट करा, प्रोडक्ट करने के बाद उसके आगे से आर ई लगाना है। आर ई का मतलब क्या होता है बच्चों, आर ई का मतलब होता है रियल पार्ट। रियल पार्ट किसका, इसके बीच कोई नहीं है तो इसका मतलब real part of Z one Z two. हम इसको कैसे रीड करेंगे, real part of Z one Z two, Z one Z two का रियल पार्ट, और जेड वन जेड टू है क्या आपका, ये आपका जेड वन जेड टू है। तो इस जेड वन जेड टू का रियल पार्ट क्या है आपके पास, जो रियल पार्ट इसका आया है वो हम लिख देते हैं। ये हमारे पास ये पूरे जेड वन जेड टू का रियल पार्ट सिर्फ इतना है, ये वाला पोर्शन, ये वाला, ये आपका, आपका रियल पार्ट है, ठीक है। ये तो आपका इमेजनरी पार्ट हो गया, ये I am है आपके पास इमेजनरी पार्ट। तो हमें इमेजनरी पार्ट तो देखना ही नहीं था, हमें तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बोला, real part of Z one Z two, तो मैंने real part of Z one Z two लिख दिया आपके पास। देन देखिए इसको हम कैसे लिख सकते हैं, एक्स वन, अब इस एक्स वन को सिंगल सिंगल देखना होगा हमें। यहाँ देखिए एक्स वन, एक्स वन किसका रियल पार्ट है, जेड वन का, तो आप इस एक्स वन की प्लेस पे रियल ऑफ जेड वन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है। इस एक्स वन को मैं क्या रीड कर सकती हूँ, ये एक्स वन कहाँ से आया, ये एक्स वन देखिए ये जेड वन कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट है। हमने इस एक्स वन को क्या बोला, real part of Z one, तो हम इसको रीड करेंगे real part of Z one. और एक्स टू देखिए, एक्स टू किसका रियल पार्ट है, जेड टू का, तो इस एक्स टू की जगह real part of Z two हो जाएगा। सेम वाई वन देखिए, वाई वन जो है वो आपके पास, ये वाई वन को आप देख सकते हो इमेजनरी पार्ट है जेड वन का, तो इस वाई वन की जगह पे हम क्या लिख देंगे, इमेजनरी, यानी कि I am, imaginary को डिनोट करते हैं I am से, imaginary part of Z one. और वाई टू देखिए, वाई टू किसका इमेजनरी पार्ट है, जेड टू का, तो I am of Z two.
रीड करने का तरीका, real part of Z one, real part of Z two minus imaginary part of Z one and imaginary part of Z two. तो ये हमारी प्रूविंग होगी। तो इस प्रूविंग में हमें, हमारे पास स्टार्टिंग हमें समझ में नहीं आता कि हमें कैसे स्टार्ट करना चाहिए, बट एक बार हम Complex नंबर को सपोज कर लेंगे, then according to left hand side आप जेड वन जेड टू करेंगे। जेड वन जेड टू निकालने के बाद ये आपका ऑटोमेटिकली मैंने आपको जैसे बताया इस तरीके से प्रूफ हो जाएगा। तो स्टूडेंट आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। और if you like my video please like share and subscribe my channel. Thank you and thanks for watching.